नमस्कार मेरे प्यारे Padhaku, और स्वागत है आपका the Padhaku पर। मेरा नाम है Babita ahir और आज हम देखने वाले हैं जीके का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक Prmukh stup. आपको जो ये फोटो दिखाई दे रही है सांची के स्तूप, मध्य प्रदेश की ये फोटो है। तो हम सांची के स्तूप के बारे में तो जानेंगे ही जानेंगे, जितनी भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, साथ ही साथ जो अन्य स्तूप है पूछा जाता है ये कहाँ पर स्थित है और ये स्तूप कहाँ पर स्थित है, उन सभी स्तूपों को भी यहाँ देखने वाले। लास्ट में क्वेश्चंस आंसर्स को भी करेंगे। तो स्तूपों से संबंधित जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं उन सभी को यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो देखिए स्तूप एक छोटा सा टॉपिक है पर नंबर दिलाने वाला टॉपिक है। यहाँ पर याद करने की आपको टेंशन लेनी नहीं है, उसके लिए वीडियो को बस पूरा देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। स्तूप, स्तूप का अर्थ क्या होता है? देखिए स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है मिट्टी का ढेर। ये मिट्टी का ढेर मृतक के अवशेषों पर बना हुआ हो सकता है या फिर उसकी वस्तुओं पर। जो भारत में स्तूप शब्द आता है तो महात्मा बुद्ध से संबंधित होता है। तो देखिए महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर बना हुआ मिट्टी का ढेर क्या कहलाएगा? स्तूप कहलाएगा। मान लीजिए महात्मा बुद्ध कोई चीज़ इस्तेमाल करते थे, अगर हम उसके ऊपर मिट्टी का ढेर बनाते हैं तो वो भी क्या कहलाएगा? स्तूप कहलाएगा। ठीक है, और डिटेल में नहीं जाएंगे कितने प्रकार के होते हैं, वो अलग टॉपिक हो जाते हैं। ठीक है, तो स्तूप का अर्थ क्या होता है? मिट्टी का ढेर। ये मृतक के अवशेषों पर या फिर उसकी वस्तुओं पर बना हुआ हो सकता है मिट्टी का ढेर, तो वो क्या कहलाएगा? स्तूप कहलाएगा। आपको दिखाई दे रहा है ये सांची का स्तूप है, सर्वश्रेष्ठ स्तूप है। स्तूपों में प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे उत्तम स्तूप कौन सा है, तो वो कौन सा है? सांची का स्तूप है। सांची के स्तूप से संबंधित और चीजें देखते हैं। इस कहाँ पर स्थित है? सबसे पहला प्रश्न, सांची का स्तूप स्थित है रायसेन जिला मध्य प्रदेश में। तो सांची स्तूप कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। कई बार जिला भी पता होना चाहिए आपको। तो रायसेन जिला मध्य प्रदेश में स्थित है सांची का स्तूप। इसका निर्माण किसने कराया था? सम्राट अशोक ने कराया था। तो कहा जाता है कि सम्राट अशोक ने चौरासी हजार स्तूपों का करा, निर्माण कराया था, परंतु जो है मिट्टी के बने हुए होने के कारण अधिकांश नष्ट हो गए। पर सांची का स्तूप अभी भी बचा हुआ था, क्योंकि इस पर जो है पुष्यमित्र शुंग ने पत्थर चढ़वा दिया था। यानी अशोक ने इस पर मिट्टी का टीला बनवा दिया, पर बाद में जो प्रश्न पूछा जाता है कि इस पर जो है पत्थर किसने चढ़वाया था, तो शुंग वंश के शासक थे पुष्यमित्र शुंग, उन्होंने इस पर जो है पत्थर चढ़वाया था सांची के स्तूप पर। तो सांची का स्तूप कहाँ पर है? रायसेन जिला मध्य प्रदेश में है। इसका निर्माण सम्राट अशोक ने कराया था और इसका पुनः निर्माण या फिर इस पर पत्थर किसने चढ़वाया? पुष्यमित्र शुंग ने चढ़वाया। और दूसरा देखिए प्रश्न यहीं से पूछा जाता है, वो है भरहुत स्तूप सतना मध्य प्रदेश। यानी मध्य प्रदेश में पहला स्तूप हो गया सांची का स्तूप, दूसरा स्तूप क्या भरहुत का स्तूप, ये कहाँ पर है? सतना मध्य प्रदेश में। इसे याद करने की ट्रिक देखते हैं। देखिए गुस्से से भरे हुए आदमी को सताना गलत बात है। तो गुस्से से भरे हुए, भरे हुए का मतलब हो गया भरहुत स्तूप, सताना यानी सतना मध्य प्रदेश में है। ठीक है, तो दो स्तूप जो मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको हर हाल में पता होना चाहिए। सांची का स्तूप कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है, रायसेन जिले में। दूसरा भरहुत स्तूप, ये भी मध्य प्रदेश में है, पर ये सतना जिले में है।
अब देखिए यहाँ पर ना स्तूप का जो स्ट्रक्चर होता है उससे भी कुछ प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। जैसे पूछ लिया जाता है वेदिका किसे कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो आपके सामने स्ट्रक्चर है ये सांची के स्तूप का ही स्ट्रक्चर हमने बनाया हुआ है। तो ये गोल गोल भाग ऐसे क्या कहा जाता है, अंड कहा जाता है। ऊपर जो ये तीन बने हुए हैं चिन्ह, ये जो है बौद्ध धर्म के प्रतीक होते हैं, इन्हें छतरी कहा जाता है। इन्हीं को सहारा देने के लिए जो डंडी सी है इसमें ऐसे करके बने हुए हैं, ये तीन प्रतीक हैं बुद्ध धम्म संघ। और डंडी है इसे एसटी कहा जाता है। ये हर्मिका है, यानी जो अवशेष रखे हुए हैं उनकी रक्षा के लिए है हर्मिका, ठीक है। ये मेदी है, मेदी क्या है, जो ये स्तूप जिस पर रखा हुआ है यानी जिस पर स्तूप बना हुआ है उस आधार को क्या कहा जाएगा, मेधी कहा जाएगा, ठीक है। वेदिका क्या है, ये बाहर जो रेलिंग लगी हुई है इसे वेदिका कहा जाता है। अगले फोटो में देख लीजिए, यहाँ हिंदी में लिखा हुआ है, ये क्या है, ऊपर छत्र है, छत्र के बीच में जो डंडी है उसे यत्री कहा जाता है और इसे क्या कहा जाएगा, ये जो नीचे ऐसे बनी हुई है रेलिंग सी, इसे ऊपर जो है हर्मिका कहा जाता है। हर्मिका जो है अस्थि पात्र होता है, उसकी सुरक्षा के लिए होता है, यानी जो बुद्ध के अवशेष हैं उनकी सुरक्षा के लिए क्या बनाया हुआ है, हर्मिका। ये जो गोल गोल भाग होता है इसे क्या कहा जाता है, अंड कहा जाता है इस गोल भाग को। यहाँ पर जो पवित्र सामग्री दर्शाई हुई है इन्होंने। ये मेदी है जिस आधार पर जो है ये बना हुआ है, यानी ये जो गोल गोल अंड बना हुआ है उसका जो नीचे का आधार है इसे मेधी कहा जाता है। वेदिका कहा जाता है रेलिंग को, ठीक है। तोरण द्वार, जैसे मैंने मंदिर शैली वाले वीडियो में भी बताया था, तोरण द्वार किसे कहा जाता है, जो प्रवेश करने का द्वार होता है उसे तोरण कहा जाता है, ठीक है। चलिए देखिए दोबारा से देख लेते हैं। वेदिका यानी रेलिंग किसे कहा जाता है, जो बाहर की चारों ओर बनी हुई है रेलिंग। देखिए इसी रेलिंग पर एक और प्रश्न पूछा जाता है, ये जो रेलिंग बनी हुई है इस पर जातक कथाओं का, यानी जो भगवान बुद्ध से संबंधित जो कहानियां हैं, यानी उनके पूर्व जन्म से संबंधित जो कहानियां होती हैं उन्हें जातक कथा कहा जाता है, उनके चित्र बनाए हुए हैं इस रेलिंग पर यानी वेदिका के ऊपर, ठीक है। तो वेदिका बाहर का भाग होता है, स्तूप की रक्षा के लिए बनाया जाता है। मेधी यानी कुर्सी होती है जिसके ऐसे करके उस पर जो है ये बना हुआ है क्या, स्तूप। अंड क्या होता है, इस गोलाकार भाग को अंड कहा जाता है। हर्मिका क्या है, ऐसे स्तूप के ऊपर जो बनी हुई है हर्मिका है। अस्थि पात्र की रक्षा के लिए है। छत्र अथवा छत्रावली ऐसे करके जो तीन वो बने हुए हैं, बुद्ध धर्म संघ, बौद्ध धर्म से संबंधित धार्मिक चिन्ह के प्रतीक हैं। यष्टि क्या है, इसमें जो डंडी लगी हुई है किसको, छत्र को सहारा देने के लिए, ठीक है, वो क्या है, यष्टि। तो देखिए ये रहा आपके सामने जो है सांची का स्तूप की फोटो। तो ये ऊपर क्या हो गए, जो है छत्र हो गया, ये हर्मिका, ये अंड और ये क्या है, मेधी है, और ये वेदिका है, ठीक है, और ये तोरण द्वार हो गया। आगे चलते हैं, देखिए सांची का स्तूप कहाँ पर है, तो 200 के नोट के पीछे जो है लग बना हुआ है क्या, सांची का स्तूप। तो 200 के नोट के पीछे क्या बना हुआ है, सांची के स्तूप की फोटो बनी हुई है। सांची का स्तूप कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में।
चलिए तो प्रमुख स्तूपों को देखते हैं। सबसे पहला स्तूप आता है धमेख स्तूप, सारनाथ, उत्तर प्रदेश में। सारनाथ वाले वीडियो में मैंने चीज़ें बताई हुई हैं बहुत सारी, उसमें उसको भी आप देख लीजिए। तो सारनाथ उत्तर प्रदेश में क्या है? धमेख स्तूप। सारनाथ भी बुद्ध से संबंधित है क्योंकि बुद्ध ने यहाँ पर पहला जो है अपना उपदेश दिया था सारनाथ में। दूसरा स्तूप हो गया भरहुत स्तूप, सतना, मध्य प्रदेश। तो भरहुत स्तूप कहाँ पर है? सतना, मध्य प्रदेश में। ट्रिक मैंने बताई थी, भरे हुए व्यक्ति को सताना नहीं चाहिए। तीसरा क्या है? बोध गया स्तूप, बोध गया बिहार में। तो आसान सी बात है क्योंकि बोध गया में जो है भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, इसलिए वहां पर जो स्तूप है वो बोध गया बिहार में हो गया। जगह आपको इजीली याद हो ही जाएगी, ठीक है। चौथा स्तूप है अमरावती स्तूप, आंध्र प्रदेश में। देखिए अमरावती आंध्र प्रदेश की राजधानी भी है, तो याद करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि अमरावती स्तूप कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश में दूसरा स्तूप है नागार्जुनकोंडा स्तूप। तो आंध्र प्रदेश में दो हो गए, एक नागार्जुनकोंडा, एक अमरावती। अमरावती स्तूप की खास बात क्या है? देखिए यहाँ पर नॉर्मल पत्थर की जगह संगमरमर का, यानी सफेद संगमरमर का यूज किस स्तूप में हुआ है? अमरावती स्तूप में, ठीक है। तो अमरावती स्तूप में संगमरमर का जो है प्रयोग हुआ है, कहाँ पर है ये? आंध्र प्रदेश में। तो सारे स्तूपों को देख लेते हैं एक बार। सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में, धमेख स्तूप सारनाथ उत्तर प्रदेश, भरहुत सतना मध्य प्रदेश, बोध गया बोध गया बिहार में है, अमरावती आंध्र प्रदेश और नागार्जुनकोंडा भी आंध्र प्रदेश में है। आगे और देखिए, ये प्रश्न भी पूछा गया, रामभर कहीं पर रामाभर भी लिखा हुआ होता है। रामाभर स्तूप कहाँ पर है? कुशीनगर उत्तर प्रदेश। ये भी महात्मा बुद्ध से संबंधित है, जहाँ महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई थी वो क्या है? कुशीनगर। तो कुशीनगर उत्तर प्रदेश में है रामभर या रामाभर स्तूप, ठीक है। बुद्ध का पहन महापरिनिर्वाण या फिर मृत्यु कहाँ पर होती है? कुशीनगर में। वहां पर जो स्तूप है उसे रामाभर या रामभर स्तूप कहा जाता है। सहेत महेत श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में है और घोषित राम मठ ये कौशाम्बी उत्तर प्रदेश में है। मैंने यहाँ पर ये इसलिए डाले हैं क्योंकि ये पूछे गए हैं, तो बार बार पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। तो सहेत महेत श्रावस्ती में याद करने का तरीका ये है कि सेहत अच्छी कहाँ पर होगी? जहाँ पर आपकी बस्ती है। तो सहेत महेत श्रावस्ती में, घोषित राम मठ कौशाम्बी, ठीक है। घोषित राम मठ कौशाम्बी, रामभर या रामाभर कुशीनगर उत्तर प्रदेश। बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ पर होता है? कुशीनगर में। एक बार और देख लीजिए इसको, रामभर स्तूप या रामाभर स्तूप कुशीनगर उत्तर प्रदेश में है। कुशीनगर में बुद्ध का महापरिनिर्वाण या मृत्यु होती है। सहेत महेत श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में, घोषित राम मठ कौशाम्बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश वालों के लिए अति अंत महत्वपूर्ण चीजें, ठीक है। तो चलिए फोटो देख लेते हैं। भरहुत स्तूप कहाँ पर है? सतना मध्य प्रदेश में, ठीक है। ये अधिकांश नष्ट हो चुका है, बस थोड़े से ही अवशेष बचे हुए हैं भरहुत स्तूप के।
दूसरा क्या है? आंध्र या सातवाहन वंश का जो स्तूप है, सातवाहन वंश ने इसका निर्माण कराया था, ठीक है, तो इसलिए आंध्र सातवाहन यहाँ पर लिखा हुआ है। कहाँ पर है ये? आंध्र प्रदेश में। अमरावती का स्तूप सफेद संगमरमर से बना हुआ। Nagarjunakonda stupa कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। निर्माण किसने कराया है इसका? सातवाहन वंश ने इनका निर्माण कराया है। अब प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? तो सांची का स्तूप अशोक ने बनवाया था। इस पर पत्थर पुष्यमित्र शुंग ने जो है लगवाया है। तो सांची का स्तूप कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। निर्माण किसने कराया है इसका? अशोक ने। पत्थर किसने लगवाया था इस पर? पुष्यमित्र शुंग ने। अगला देखिए, किसे सर्वश्रेष्ठ स्तूप माना जाता है? भरहुत, अमरावती, सांची या सारनाथ? तो सांची के स्तूप को सर्वश्रेष्ठ स्तूप माना जाता है। अमरावती स्तूप कहाँ पर है? तो ये आंध्र प्रदेश में सातवाहन वंश ने बनवाया था और सफ़ेद संगमरमर का है, ठीक है। भरहुत स्तूप कहाँ पर है? सतना मध्य प्रदेश। सारनाथ में धमेख स्तूप। आगे चलिए, देखिए ये यहाँ पर आ गया मिलान करने के लिए कि स्थानों को स्मारक से मिलान कीजिए। धमेख स्तूप कहाँ पर है? जो है सारनाथ में है। घोषित राम मठ कहाँ पर है? कौशाम्बी में है। सहेत महेत बस्ती में अच्छी रहती है सेहत। और राना भर या रा, देखिए रामा भर है ये, वैसे तो राना भर लिखा हुआ है, मिस्टेक है इनकी प्रिंटिंग, तो वो क्या है रामा भर या रामभर स्तूप कहाँ पर है? ये कुशीनगर में, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। ये यहाँ पर मिलान करके इन्होंने दिया हुआ है, इसे आप देख सकते हैं। तो चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.